हाय फ्रेंड्स, चार नवंबर देवउठनी एकादशी, पाँच नवंबर तुलसी विवाह। तुलसी विवाह के बाद सारे शुभ काम शुरू हो जाते हैं, जैसे कि शादियां होना, घर में और भी कोई शुभ काम है वो सब शुरू हो जाते हैं हम करने के लिए। वो क्यों? क्योंकि विष्णु भगवान क्षीर सागर से जो योग निद्रा में थे चार महीने से, वो अब जाग जाएंगे और अपना कार्यभार संभालेंगे। अब यहाँ पे हमारे पास पाँच दिन है, आज एक तारीख है और पाँच तारीख तक तुलसी विवाह है। पाँच दिन में आप लोग स्क्रिप्टिंग की जितनी टेक्निक्स हैं वो ज़रूर कीजिएगा। मैंने ऑलरेडी ही एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें कि एक तारीख से लेके ग्यारह तारीख तक अपनी अपनी विशेज़ को गोल्डन मिनट में लिखने के लिए बोला था इलेवन टाइम्स, ठीक है। और वो भी बहुत इफेक्टिव है, वो जो कर रहे हैं वो कंटिन्यू रहेगा। फ़िलहाल अभी पाँच दिन है आपके पास, तो पाँच दिन में आप अपनी एक विश, एक डेस्परेट विश ही कंसिडर करेंगे, क्योंकि हम जो ये नंबर्स वाले टेक्निक्स होते हैं लाइक ट्रिपल फाइव, अगर आप ट्रिपल फाइव आज से शुरू करते हैं, पांच बार अपनी, पाँच दिन अपनी विश को फिफ्टी फाइव टाइम्स लिखना है। कौन से कलर का पेन यूज़ करेंगे? ब्लू कलर का। पीरियड्स का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, आसानी से कर सकते हैं। आप कैसे करेंगे वो बता रही हूँ मैं। जब भी आप ट्रिपल फाइव टेक्निक स्टार्ट करेंगे, स्टार्टिंग में सबसे पहला जो मंत्र है वो लिखेंगे ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ठीक है, क्योंकि हमारे विष्णु भगवान ही जागने वाले हैं और हम यही मान रहे हैं कि पाँच दिन अभी जो हम लिख रहे हैं, जैसे ही वो जागेंगे, अपना कार्यभार संभालेंगे, तो हमारी विशेष को सबसे पहले कंसिडर करेंगे और हमारी विशेष मैनिफेस्ट होंगी, ठीक है। तो आपकी जो भी विशेष हैं या कोई प्रॉब्लम है या कुछ भी है लाइफ में जो आपको एकदम डेस्परेट है, आपको चाहिए कि पूरी हो जाए, जल्दी से पूरी हो जाए, उसको लिखना शुरू कीजिए। कब लिखेंगे? तो अभी पाँच दिन का ब्रह्म मुहूर्त बेस्ट है। ब्रह्म मुहूर्त के अलावा कोई टाइम है तो रात में सोने से पहले लिख के सोइए, ओके। बल्कि मेरा यही सजेशन है कि पाँच दिन है तो ब्रह्म मुहूर्त ही कंसिडर करना, ठीक है। तो अपनी एक लाइन ड्राफ्ट कीजिए प्रेजेंट टेंस में अपनी विश से रिलेटेड और उसको 55 टाइम्स लिखिए। अगर पाँच दिन लिख रहे हैं, अगर मान लीजिए कल परसों आपने देखा है तो 33 टाइम्स का टेक्निक लगाइए, जिसमें 33 बार अपनी विशेष को लिखना है तीन बार के लिए। आप प्लेन पेपर यूज़ कर सकते हो, लाइन शीट यूज़ कर सकते हो, पेपर के आगे पीछे लिखना आगे पीछे लिख सकते हो, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। सिर्फ इतना तीन दिन किया, अगर तीन दिन भी मिस हो गया तो दो दिन ट्रिपल टू कर सकते हो। बाईस बार अपनी विशेष को लिखना है, दो दिन सिर्फ, तो बहुत ईजी होता जाता है जितना कम होगा वैसे तो, ठीक है। और अगर आप वन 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 पे आ रहे हैं तो वो इलेवन टाइम्स अपनी विश को लिखना है आपको, सिंपल। अब जब आपके पास ये पेपर्स इकट्ठे हो जाएंगे छः तारीख को, मतलब पाँच तारीख तक तो तुलसी विवाह है और तुलसी विवाह तक सब कुछ बहुत ऑस्पिशियस है, ठीक है। तो आप छः तारीख को छठवें दिन आप इन सारे पेपर्स को डिस्पोज करेंगे। कैसे करेंगे? या तो आप पानी में निकाल दीजिए, गला करके उसे आप पौधों में डाल दीजिए, या फाड़ के फेंक दीजिए, या तीसरा आप इसको जला दीजिए। तीनों ही कोई ऑब्जेक्शन नहीं, तीनों ही कर सकते हैं एंड इसको पेपर्स को डिस्पोज करना है। ये हो गया। इसके साथ जो बहुत इफेक्टिव है वो आप लोगों को करना है, आप देवउठनी एकादशी मतलब 4 तारीख को एक दिया जलाएंगे और वो होगा 365 बत्तियों का दिया। ओके, सी हम लोगों के लाइफ का एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल है अगर मैं बोलूँ तो, कि वो ये कि हमें रोज़ाना एक दिया जलाना चाहिए। क्यों जलाना चाहिए दिया? क्या हम सिर्फ भगवान की पूजा अर्चना के लिए जला रहे हैं? नहीं, दिया जब हम जलाते हैं तो उसमें एक उस उसमें एक तो पांचों एलिमेंट्स आ जाते हैं, ठीक है। आप पृथ्वी, आकाश, आपका वायु, जल, मिट्टी, सब कुछ उसमें आ रहा है। अब यहाँ पे क्या है, जब आप उस दिए को रोशन करते हो तो उसकी जो लौ है उसकी पॉजिटिविटी आपके पूरे ऑरा को क्लीन करती है, आपके पूरे ऑरा को पॉजिटिव करती है। ये दिया आपको सारे साल प्रोटेक्टेड रखता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हम हर दिन एक दिया नहीं जला पाते। कभी हमारे पीरियड्स की रिस्ट्रिक्शन होती है, कभी हम कहीं बाहर घूमने चले गए, कभी कोई कोई ना कोई वजह ऐसी होती है कि हम 365 के 365 दिन तो पूरा हो ही नहीं सकता। हमेशा 2 3 4 दिन मिस हो ही जाते हैं सारे साल में। ओके, कुछ लोग तो बिल्कुल ही नहीं जला पाते, इतना हेक्टिक शेड्यूल होता है या कुछ ऐसी दिक्कतें रहती हैं। उनके लिए मैं बता रही हूँ, या सबके लिए है, ये सिर्फ उनके लिए नहीं, सबके लिए ही है। 4 तारीख को आप भूलेंगे नहीं, सिर्फ 4 तारीख को ये काम करना है। 4 तारीख को सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठिए। एक दिन का कष्ट करने से आपकी अगर सारी लाइफ अच्छी हो सकती है तो ज़रूर करिएगा, प्रॉब्लम में मत रहिए, ठीक है। आलसपन एक दिन के लिए छोड़ दीजिएगा, भूलना बिल्कुल नहीं है, इसलिए मैं पहले से ये वीडियो अपलोड कर रही हूँ, ठीक है। 4 तारीख को उठ के आपको एक दिया जलाना है जो सारे साल आपको प्रोटेक्टेड रखेगी, आपकी हर विशेष इजीली होती जाएगी मैनिफेस्ट। सिर्फ एक विश मैनिफेस्ट होने से लाइफ ब्लेस्ड हो जाती है क्या? नहीं, हमें बहुत सारी चीज़ें चाहिए। हम रोज़ उठते हैं, रोज़ाना कुछ ना कुछ नया जुड़ता जाता है। वैसे ही हमें इस चीज़ को कंसिडर करना है। अब देवउठनी एकादशी के दिन मतलब 4 तारीख को आप 365 बत्ती का दिया जलाओगे कैसे? प्रॉब्लम तो ये है। बहुत इजी अगर करना है तो आप पूजा की दुकान पे जाओ, वहाँ पे रेडीमेड अब सब मिलता है। चार सौ, तीन सौ पैंसठ बत्ती का आपको पूरा एक रोल मिल जाएगा, वो रोल लाइए, मिट्टी का दिया खरीदिए। मिट्टी के दिए में आप सरसों का तेल हो, तिल का तेल हो, घी हो, इन तीनों में से कोई सा भी भरिए, अच्छे से भर के। अगर आपके पास थोड़ा सा तिल है तो तिल ज़रूर डाल दीजिए। इस दिए पे आप चाहें तो स्वास्तिक बना सकते हैं, अगर आपके पास इतना टाइम है और आप बना सकते हैं तो बनाइए। बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं कर रही हूँ मैं, because फिर आप लोग करोगे नहीं।
ओके, सबको इजी चाहिए, सब जल्दी जल्दी चीज़ों को करना चाहते हैं। तो आप सिर्फ एक दिया लो, उसमें ये तेल घी भरो, इस बत्ती को लगाओ और इसको आपको तुलसी के पौधे के नीचे जलाना है। अगर इन केस किसी के घर में तुलसी का पौधा है ही नहीं तो वो कहाँ जलाएंगे? आप आकाश के नीचे, खुले आसमान के नीचे सुबह जला देंगे, ठीक है। आप एक प्लेट में इस दिए को रखिए, नीचे थोड़ा सा चावल अगर आप डाल सकते हैं डालिए, और इसको आप खुले आसमान के नीचे जला के छोड़ दीजिए। इसकी पॉजिटिविटी वहाँ से आपको बहुत हेल्प करेगी, यूनिवर्स में ही तो इसकी लॉ जा रही है। ऑल राइट, सो ये बहुत हेल्प करने वाला है। अच्छा, अभी आ, मैं तीन सौ पैंसठ बत्ती के लिए आपको कुछ बता देती हूँ, क्योंकि बहुत से लोग होंगे जो बाहर नहीं जा सकते, नहीं ला सकते। तो आप क्या कर सकते हो, इस तरह की मौली जो हमारे घरों में अवेलेबल होती है, कच्चा धागा जो पूजा में यूज़ करते हैं, रेस्ट पे भी बांधते हैं, ओके। इसमें अगर आप देखोगे इसको खोल के तो इसमें चार या तीन या दो या पाँच जितने भी जिसके पास होंगे, अलग-अलग थ्रेड्स होते हैं, अलग-अलग धागे आपको नज़र आएंगे, ठीक है। इस तरह से आप देखोगे अलग-अलग धागे नज़र आएंगे आपको, ठीक है। ये इसमें जो मेरे पास है इसमें चार धागे हैं, चार धागों से बन के ये एक सूत बना हुआ है पूरा कच्चा सूता। अब ये चार धागे हैं, अब जब इसको आप ऐसे लपेटोगे, एक बार चार, दूसरे बार चार, आठ, चार बारह, चार, इस तरह से करके आप जितना लपेटते जाओगे, अगर आप 365 को 4 से डिवाइड करते हो तो जो नंबर्स आते हैं उतनी बार आपको इसको लपेटते जाना है, ठीक है। आप ऐसे करके लपेटते जाओ, ये अपने आप तीन सौ पैंसठ बना के आपको दे देगा, ठीक है। ये आप डिवाइड करके देख लेना आपके पास कितने थ्रेड्स हैं उसमें, उस नंबर से आप 365 को डिवाइड करोगे तो आपको वो नंबर मिल जाएगा जितनी बार आपको इसको लपेटना है। अब जैसे कि ये मेरे पास एक पूरा तैयार हो गया, तो ये तीन सौ पैंसठ थ्रेड्स का एक पूरा पूरी पूरी बाती बन गई, तो तीन सौ पैंसठ बत्तियों की एक बाती है ये। समझ आ गया? बहुत सिंपल रखो, बहुत इजी। अब इसको आप आराम से दिए में डाल करके जला सकते हो, तो ये आपका तीन सौ पैंसठ बत्तियों का एक दिया जल जाएगा, ठीक है। अब ये दिया क्या हम मिट्टी का ही यूज़ कर सकते हैं, आटे का नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हो। आप आटे का एक बड़ा सा दिया बनाओ, उसको भर लो और उसमें इसको जला लो, ओके। अगर आटे का भी नहीं करना है तो सूखा गोला नारियल जो होता है, ठीक है, उसको आप बीच में से कट करो, वो कटोरे का शेप ले लेगा। आप उसमें इन बत्तियों को डाल के और घी तेल जो भी डालना है उसको डाल के आप इसको जला सकते हो। जब ये जलने लगे उस टाइम पे आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए आपने इसको तुलसी जी के पौधे के नीचे जलाया है तो उस टाइम पे आप क्या करें, वैसे कायदा ये कहता है कि हमें इस तीन सौ पैंसठ बत्तियों के दिए को पांच दिया बनाना चाहिए, मतलब तीन सौ पैंसठ बत्ती का एक दिया, तीन सौ पैंसठ बत्ती का दो दिया, तीन सौ पैंसठ बत्ती का, मतलब ये जो है ये आपको पांच बनाने हैं और पांच दिए बनाने हैं। क्यों बनाने होते हैं ये पांच दिए? पांच जगह जलते हैं।
सबसे पहला दिया जलता है तुलसी जी के नीचे, दूसरा दिया आप जलाते हैं आसमान के नीचे यूनिवर्स को डेडिकेट करते हुए, तीसरा दिया जलता है पीपल के पेड़ के नीचे, जहाँ पे हम ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों का हम मानते हैं कि उनका वास है उस पेड़ के नीचे, वहाँ पे जलता है तीसरा दिया। चौथा दिया शिवलिंग के पास जलता है, ठीक है, और पांचवा दिया आपके घर के मंदिर में जलेगा। तो ये पांच दिए जलते हैं, ठीक है। अब इनमें से आप जितने जला सकते हैं, अगर आपको लगता है कि हम पीपल के पेड़ के नीचे भी जला सकते हैं, हम तुलसी जी के नीचे जला सकते हैं, हम आसमान के नीचे जला सकते हैं, तीन जगह तो हम जला ही सकते हैं, तो आप तीन जगह जलाइए। जितनी मैक्सिमम जगह आप जला सकते हैं उतना ब्लेस्ड आप खुद को फील करेंगे, क्योंकि ये जहाँ जहाँ भी मैंने बोला है उन सब जगह से पॉजिटिव एनर्जी बरस रही है देवउठनी एकादशी के दिन। और इस बरसात में अपने आप को ज़रूर भिगोइए, इस ब्लेसिंग्स में अपने आप को ज़रूर रखिए ताकि सारे साल आप ब्लेस्ड रहो, ठीक है। अगर आपको लगता है कि हम सिर्फ एक जगह जला सकते हैं तो आप सिर्फ एक जगह जलाइए, लेकिन जलाइएगा ज़रूर। तीन सौ पैंसठ बत्ती का दिया ज़रूर जलाइएगा। ये आपके कार्मिक इफेक्ट को भी बहुत हद तक कम करता है, बहुत हद तक, ठीक है। तो ये आपने ज़रूर करना है। हाँ, सो दो एक्टिविटीज़ बता दी है मैंने आप लोगों को, जिसमें वन टाइम एक्टिविटी ये दिया जलाना है, दूसरा आप लोगों की स्क्रिप्टिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें अपनी विशेष के लिए, अपनी लाइफ को ब्लेस्ड बनाने के लिए करना है। एक सक्सेस स्टोरी बहुत इंपॉर्टेंट आई हुई है and I want to share this in this video only. इसी वीडियो में मैं बताना चाहती हूँ, क्योंकि ये ना एक मिरेकल की तरह है। हम कहते हैं ना miracles होते हैं, miracles होते हैं, आप लोगों को लगता है कैसे होते हैं। और हाँ, इस मिरेकल से पहले ये भी है इस सक्सेस स्टोरी में कि क्यों विश मैनिफेस्ट नहीं हो पाई थी। ओके, इनके साथ हुआ क्या, ये अपने स्पेसिफिक पर्सन से शादी करना चाहती थी, लेकिन टेक्निक्स भी किए, pink energy, love vibration, water technique और पता नहीं क्या क्या लिखा है इन्होंने, <clears throat> photo technique sorry, ये सब किया इन्होंने, तीन तीन महीने तक किया। इनके पर्सन ने अप्रोच भी किया शादी के लिए, बट फेल हो गए। और ये बहुत डेस्परेट थी, बहुत ज़्यादा डेस्परेट थी। अब डेस्परेशन तो कभी हेल्प करने नहीं वाला, तो अल्टीमेटली इनके स्पेसिफिक पर्सन की शादी कहीं और हो गई हो गई। अब ये फिर उसके बाद इन्होंने क्या किया, Self love स्टार्ट किया और चीज़ों को छोड़ दिया, मूव ऑन किया, लाइफ में आगे खुश रहने लग गई। एक महीने के बाद ही जैसे ही अपने डेस्परेशन को छोड़ा इन्होंने और मूव ऑन कर लिया, विश को छोड़ा, let go किया एक तरह से मान लो आप, ओके, और मूव ऑन किया, वैसे ही एक महीने के बाद इनके स्पेसिफिक पर्सन का कॉल इनके पेरेंट्स को आ गया कि हम मुझे शादी करनी है। अब यहाँ तक जब मैंने स्टोरी पढ़ी थी तो मुझे थोड़ा अजीब सा लगा, मुझे लगा कि ये कैसा मैनिफेस्टेशन है, शादी तो हो चुकी है और अभी इससे शादी करने के लिए वापस स्पेसिफिक पर्सन आ रहा है, तो वो जिससे शादी हो गई है उसका क्या होगा अब, तो ये टेंशन हो गई थी मुझे। बट जब मैंने ये सक्सेस स्टोरी आगे पढ़ी तो समझ आया कि my God, ऐसे भी होता है क्या मिरेकल, ऐसा भी कुछ हो सकता है।
जब इनके स्पेसिफिक पर्सन ने इनके पेरेंट्स को कन्विंस किया, बहुत सारे उतार चढ़ाव आए। इन्होंने लिखा भी है कि बहुत सारा इशू हुआ क्योंकि ये सेकेंड मैरिज थी, लेकिन सब ठीक हो गया और पाँच जून को हमारी शादी हो गई। ओके आ, ये लिखती है हमारी वेडिंग हो गई मैम, आज तक मैं बहुत खुश हूँ, थैंक यू मैम। आप सही कहते हो कि यूनिवर्स हैज़ नो बाउंड्रीज। मेरे एसपी की वाइफ ने अपने बीएफ से शादी कर ली, वो एसपी से शादी करना ही नहीं चाहती थी। ये लाइन जब पढ़ी है मैंने तब जाके मुझे ये success story, seriously success story लगी और तब तसल्ली हुई कि हाँ अब अच्छा हुआ है, क्योंकि सिर्फ एक के साथ अच्छा हो गया और दूसरे के साथ बेकार, तो ये तो फिर मज़ा नहीं आता ना। तो यहाँ पे मुझे बहुत अच्छा लगा कि उनकी जो जिससे शादी हुई थी वो भी खुश नहीं थी, तो उन्होंने भी मूव ऑन किया अपनी लाइफ में, उन, उनको जो पसंद था उन्हें वो मिल गया, उसके साथ उनकी शादी हो गई। और यहाँ पे इस इनके स्पेसिफिक पर्सन ने फिर इनसे शादी कर ली और अभी ये बहुत खुश हैं। आगे ये लिखती हैं आज मैं और मेरे एसपी साथ हैं मैम, आज भी सारी बात याद करके मैं हैरान रह जाती हूँ। बिल्कुल आ, कि ऐसा भी हो सकता है, उम्मीद नहीं थी। आ, वो आज मेरे एसपी के साथ आफ्टर वेडिंग मैं आज मैं उनकी वाइफ हूँ, सब बहुत ज़्यादा खुश हैं, सब बहुत अच्छा है। थैंक यू माँ, thank you thank you thank you सबकी ज़िंदगी में आने के लिए। लव यू माँ, thank you so much, thank you dear and love you too. और अच्छा है आप बहुत खुश रहें। तो मेरा सिर्फ इतना कहना है कि ऐसे चीज़ें मैनिफेस्ट होती हैं, सिर्फ आपको डेस्परेशन छोड़ना है, सरेंडर करना है यूनिवर्स को। एक बार सरेंडर कर दिया, छोड़ दिया उनकी तरफ, तो miracles होते हैं। ये देखिए, ये मिरेकल का जीता जागता सबूत है कि ऐसे miracles होते हैं और इतने अच्छे से होते हैं miracles. सिर्फ ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक को ब्लेस कर दिया और बाकी दूसरा कोई या आसपास वाला कोई और उसको तकलीफ़ हो रही है, सबको अच्छा होना चाहिए। तभी मैंने बोला ना, जब हम ये दिया जलाते हैं तो दिया सिर्फ खुद को रोशन नहीं करता, दिया चारों दिशा दिशाओं में बहुत दूर तक रोशनी बिखेरता है। तो जब आप ये इस तरह का एक दिया खुद के लिए जलाएंगे तो वो आपकी ज़िंदगी के साथ, आपके इसके साथ कनेक्टेड लोगों को भी ब्लेस करेगा। और वैसा ही कुछ इस मिरेकल ने किया है। So this is really awesome, बहुत ऑसम सक्सेस स्टोरी थी और इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि डेस्परेट मत होइएगा। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है बट इन सब चीज़ों को कवर करना बहुत ज़रूरी होता है। So that's all guys, thank you so much and yes, God bless.